Hello student, math with Devendra Yadav के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। देखो, आपने एक क्वेश्चन जो कि एक देखा है, वो आपने आपसे अगर नहीं हुआ है तो उसको मैं आपको समझाने की, बताने की कोशिश करूँगा। तो सबसे पहले मुझे ये बताओ कि RATIO ऑफ टू नंबर, दो नंबर का RATIO कितना है? Three by two ratio eight by three. क्या मुझे एक बात बताओ, क्या RATIO को मैं ऐसे कर सकता हूं क्या आपस में क्रॉस मल्टीप्लाई? बोलो हाँ। यानी कि इसको जब इसके साथ गुना किया तो कितना आया? नौ। इसको जब इसके साथ गुना किया तो कितना आया? बोलो सोलह। बोलो इतनी बात पता लग गई। इसने बोला क्या है आगे, इफ फिफ्टीन is added, पंद्रह ऐड करते हैं दो नंबरों में, यही क्वेश्चन था ना, यानी कि फर्स्ट नंबर ये सेकंड नंबर, दोनों नंबरों में अगर हम किसको ऐड करना है, पंद्रह को, तो मुझे बताओ दोनों को पंद्रह ऐड कर देते हैं, ये लो दोनों में पंद्रह ऐड कर देते हैं, तो नंबर बिकम क्या बन जाते हैं, फाइव बाई थ्री और फाइव बाई टू। तो मुझे बताओ क्या इसको मैं इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं, तो ये कितना आ गया टेन और ये कितना आ गया हमारे पास फिफ्टीन। RATIO हमेशा प्योर सिंपलेस्ट फॉर्म रखता है। तो मुझे बताओ इसको मैं किस पे काट दूं, क्या मुझे बताओ क्या ये फाइव के टेबल में कट जाएगा क्या? बताओ क्या इसको मैंने काट दिया दो पे और इसको मैंने काट दिया तीन पे, तो इनका RATIO कितना बन गया, क्या दो RATIO तीन बन गया क्या? तो हमसे वो बोला क्या है कि अगर पंद्रह ऐड करेंगे तो RATIO क्या बन जाएगा, दो RATIO तीन बन जाएगा। ये बात उसने हमसे बोल दी। अब आगे कैसे करें, ये देखो अब बढ़ कितना रहा है, अब देखो ये बढ़ रहा है या घट रहा है, देखो नौ से दो हो गया घट रहा है, सोलह से तीन हो गया, यानी कि इसका डिफरेंस कितना आ गया सात और इसका डिफरेंस कितना आ गया तेरह, यानी कि दोनों डिफरेंस हमारे पास सेम नहीं है। बट ये क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि फिफ्टीन इंक्रीज कर रहा है। मुझे ऐसे बताओ नौ में से सोलह में से नौ गए तो बचे कितने, सेवन, और दो में से एक, दो में से थ्री गए तो कितने बचे, एक। आपने इसको इसके साथ क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है। देखो नौ को, नौ को एक से गुना करोगे तो नौ, नौ को सोलह से गुना करोगे तो सोलह, सात को दो से गुना करोगे तो यहां चौदह, सात को अगर तीन से गुना करोगे तो यहां क्या लगा देंगे इक्कीस। बोलो इतनी बात समझ में आ गई। हमें वो बोल कितना रहा है, नंबर कितने ऐड कर रहा है फिफ्टीन, नंबर कितने ऐड कर रहा है फिफ्टीन। अब इधर देखो क्या हमने दोनों ने नंबर सेम कर लिए, यहां नौ था बढ़ के कितना हो गया चौदह, तो कितना बढ़ा फाइव, यहां सोलह था इक्कीस हो गया, बढ़ा कितना पांच, पांच की वैल्यू कितनी है पंद्रह। क्यों? क्योंकि देखो नौ और कितना हो रहा है? चौदह। तो बढ़े कितने? पांच बढ़े ना, तो पांच की वैल्यू पंद्रह है, इसका मतलब एक की वैल्यू कितनी होगी? थ्री। कैसे? पंद्रह को भाग किया है बस। बोलो इतनी बात समझ में आ गई। एक की वैल्यू थ्री है तो इसने बोला है लार्जेस्ट नंबर, लार्जेस्ट मतलब सबसे बड़ा नंबर, तो सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? क्या सोलह ही है क्या? ये देखो, अब एक की वैल्यू थ्री है तो सोलह की वैल्यू कितनी होगी? फोर्टी एट। तो इसका मतलब हमारा आंसर कितना आ जाएगा? सोलह इंटू थ्री, हमारा आंसर कितना आ जाएगा? Forty eight. बोलो एकदम ठीक है क्या? मुझे एक बात और बताओ, इसी क्वेश्चन का हम एक तरीका और करते हैं। इधर देखो एक बार, एक बार इधर देखो, इधर देखो, क्या मुझे बताओ कि यही था ना नौ RATIO सोलह, और उसने बोला है बढ़ के कितना हो गया? दो RATIO तीन। अब मुझे ये बताओ, सबसे पहले nine x plus fifteen and sixteen x plus fifteen और उनका RATIO कितना हो गया? टू बाई थ्री। ये इस सवाल का दूसरा तरीका है, वो पहले था शॉर्टकट। बोलो इतनी बात पता लग गई? क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये देखो नाइन एक्स प्लस फिफ्टीन और सिक्सटीन एक्स प्लस फिफ्टीन गुणा दो। अब मुझे ये बताओ, दो है ये, इसको इसके साथ किया तो ट्वेंटी सेवन एक्स, इसको इसके साथ किया तो फोर्टी फाइव, इसको इसके साथ किया तो थर्टी टू एक्स, इसको इसके साथ किया तो थर्टी। मुझे बताओ क्या इसको मैं इधर ले जाऊं, इधर ले जाऊंगा तो ये कितना हो जाएगा? Thirty two minus twenty seven x, और ये इधर आ जाएगा तो साइन चेंज हो जाएंगे, तो ये कितना बच गया? पंद्रह, ये कितना हो गया? फाइव एक्स, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? थ्री, क्योंकि ये फाइव इधर नीचे आ जाएगा। एक्स की वैल्यू फाइव आ गई, लार्जेस्ट नंबर कौन सा है? सोलह एक्स, तो सोलह एक्स इंटू तीन, हमारे पास आंसर कितना आ जाएगा? फोर्टी एट। यही हमारा राइट आंसर है। RATIO PROPORTION का ये क्वेश्चन था जो कि आपको समझ में आ गया होगा। मैं फिर ये बात कर रहा हूं, ऐसे ही ऐसे ही अलग क्वेश्चन को करने के लिए आपको मैं ऐसे ही क्वेश्चन करवाता रहूंगा। इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि नए क्वेश्चन को करने के लिए आप math with Devendra Yadav channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर कर दें। ठीक है, मैं साइड में हट जाता हूं, दोबारा से देख लो। ये बढ़िया तरीका है, इजी है, अच्छा क्वेश्चन था, आपको बहुत कुछ सिखा के जाएगा। ठीक है, और मिलते हैं अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।